तारा सिंह के सामने बॉलीवुड के रोमांस किंग शाहरुख खान भी नीचे झुक गए, साउथ वाले प्रभास की भी बैंड बज गई, केजीएफ वाले महाशय भी कहीं इधर उधर घूम रहे होंगे और दंगल वाले आमिर खान भी इतना पिछुआ गए कि आप बोलेंगे तारा सिंह में भाई साहब दम तो है। हिंदुस्तान जिंदाबाद था, हिंदुस्तान जिंदाबाद है और हिंदुस्तान जिंदाबाद रहेगा। जिस फिल्म की डायलॉग है वो फिल्म इतना कमाल कर रही है जिसके बारे में शायद ही सनी देओल या फिर उस फिल्म के निर्माता और निर्देशक ने कल्पना की होगी। कल बुधवार था और बुधवार को जब छठा दिन था गदर 2 के रिलीज के बाद, तो गदर 2 की कमाई इतनी है जितनी बाहुबली द कंक्लूजन नहीं कमा पाई, पठान नहीं कमा पाई, केजीएफ 2 नहीं कमा पाई, दंगल भी नहीं कमा पाई। अब आप सोच रहे होंगे कि गदर 2 आखिर कितना कमा ली अपने छठे दिन कि हम इतना चिल्ला चिल्ला कर आपको बता रहे हैं। जवाब है छठे दिन यानी कि कल बुधवार को गदर 2 ने 34.5 करोड़ का बिजनेस किया था। साढ़े चौंतीस करोड़ कोई बॉलीवुड की फिल्म अपने छठे दिन कमाए, ऐसा पहली बार हुआ है। और पठान जो हजार करोड़ भी कमा लिया तो उस, उसने भी अपने छठे दिन इतना पैसा नहीं कमाया था। पठान से बड़ा सुपर डुपर हिट था बाहुबली 2 द कंक्लूजन, उसने भी अपने छठे दिन इतना पैसा नहीं कमाया था जितना गदर 2 ने कमा लिया। और इसीलिए हमने कहा कि तारा सिंह का जो जलवा है वो जलवा सब हीरो लोगों पर भारी पड़ रहा है। आप शाहरुख का नाम लीजिए, आप आमिर का नाम लीजिए, आप उसके अलावा किसी भी सुपर डुपर एक्टर का नाम ले लीजिए, लेकिन तारा सिंह ने जो बॉक्स ऑफिस पर कमाल मचाया है वो गजब है। अगर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो गदर 2 ने 6 दिनों में 300 करोड़ का धंधा किया है, मतलब 50 करोड़ रुपए रोज कमा रही है गदर 2। अगर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें, अगर भारत की बात करें तो 6 दिनों में गदर 2 ने लमसम 265 करोड़ के आसपास कमाया है। अब आप सोचकर देखिए, 21 साल पहले फिल्म आती है गदर, 1947 के बंटवारे की कहानी, जहां तारा सिंह को सकीना से प्यार होता है और 21 साल बाद उसकी दूसरी सीक्वल आती है और इस बार भी तारा सिंह ने गर्दा छुड़ाया हुआ है और ऐसा गर्दा छुड़ाया हुआ है कि रोज की कमाई 50 करोड़ है। 6 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर 300 करोड़ उन्होंने कमाया है और कमाकर गदर 2 ने यह साबित कर दिया है कि देखिए, जो कहा जा रहा था कि लोग अब सिनेमा घरों में नहीं आ रहे हैं, अब वो बात पुरानी हो गई है और पठान के बाद गदर 2 उससे भी बड़ी हिट होने वाली है। छठे दिन की कमाई पर हम जोड़ इसीलिए दे रहे हैं क्योंकि छठे दिन अगर आप जानना चाहते हैं कि बाहुबली ने कितना कमाया था, तो छठे दिन बाहुबली ने कमाया था 26 करोड़ रुपए।
पठान ने कमाया था 26.5 करोड़ रुपए, केजीएफ ने अपने रिलीज के छठे दिन कमाया था 19 करोड़ रुपए और दंगल ने अपने रिलीज के छठे दिन कमाया था 21 करोड़ रुपए। और वहीं गदर 2 की बात करें तो गदर 2 ने अपने छठे दिन कमाया साढ़े चौंतीस करोड़ रुपए। ये अपने आप में एक तरीके से बहुत बड़ी बात इसलिए है क्योंकि बुधवार का दिन था, वीकेंड नहीं था, इंडिपेंडेंस डे बीत चुका था, सब लोगों को ऑफिस भी जाना था, लेकिन गदर 2 का जो कमाल है वो बॉक्स ऑफिस पर जारी है और तारा सिंह रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। एक एक डायलॉग ऐसा है कि कहा जा रहा है कि जब जब सनी देओल की एंट्री होती है फिल्म के सीन में, तब तब लोग थिएटर में खड़े होकर ताली बजाते हैं, खड़े होकर सीटी बजाई जाती है और इसी से मालूम पड़ जाता है कि सनी देओल का गदर 2 का भौकाल और सनी देओल के गदर 2 का चर्चा कितना ज्यादा है। पठान को पीछे छोड़ देना, केजीएफ 2 को पीछे छोड़ देना, बाहुबली को पीछे छोड़ देना अपने आप में एक रिकॉर्ड जैसा है और सनी देओल ने ये करके दिखाया है। सनी देओल भी एक इंटरव्यू में कह रहे थे कि हमको नहीं लगा था कि इतना ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा और लोग गांव-गांव में अपने सिनेमा हॉल में जा रहे हैं, शहर के लोग तो जा ही रहे हैं, कहीं भी शहर का अगर आप थिएटर का टिकट देख लीजिए तो अगले 2 दिन का टिकट तो आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा, 48 घंटे के बाद का टिकट अवेलेबल है और अगर 10 दिन का टिकट देखेंगे तो अगले 10 दिनों के लिए आधा थिएटर गदर 2 के शो का फुल जा रहा है। गदर 2 ने वाकई में वो करके दिखा दिया है जो बॉलीवुड चाहता था। पिछले 3-4 सालों से जो बॉय बायकॉट बॉलीवुड का नया ट्रेंड चल रहा था, लोग कह रहे थे कि अब बॉलीवुड के स्टार्स धीरे-धीरे खत्म हो जाएंगे, बॉलीवुड इंडस्ट्री पर एक तरीके से साया पड़ गया है, लेकिन गदर 2 और पठान ने मिलजुल कर इस पर से पर्दा हटा दिया, साया हटा दिया और पठान से ज्यादा आप कहिए कि गदर 2 का भौकाल है। हर फिल से, अ, सिनेमा हॉल के बाहर लोग जब गदर 2 देखकर निकल रहे हैं तो हिंदुस्तान जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं। और हम सबको पता है कि भारत एक भावनात्मक देश है, जहां पर देश की बात की जाए, जहां पर राष्ट्रवाद की बात की जाए तो उसके सामने सब फीका लगता है। और अगर मुकाबला पाकिस्तान से हो, जहां भारत का तारा सिंह जाकर उन लोगों को सबक सिखा दे, तो समझ जाइए कि सारा खेल यहीं पर समाप्त हो जाता है। बाकी गदर 2 ने सबको पीछे छोड़ दिया है। सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान को कहा जाता है कि बहुत बड़े सुपर डुपर स्टार्स हैं, बॉलीवुड के बहुत बड़े किंग हैं, लेकिन सनी देओल आते हैं और बता देते हैं कि असली किंग कौन है। और बॉलीवुड जो एक तरीके से परेशानी के दौर से गुजर रहा था, उसको वहां से निकालते भी हैं और छठे दिन 34.5 करोड़ का धंधा उनका फिल्म करती है, जो रिकॉर्ड है हिंदी सिनेमा के लिए कि आज तक छठे दिन ऐसा कभी नहीं हुआ है। आपकी क्या प्रतिक्रिया है इस पर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, फिर जल्दी किसी नई खबर के साथ मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।